ओम नमः शिवाय। आइए शुक्र के राशि परिवर्तन का जो तीन राशियों पे अत्यधिक दुष्परिणाम पड़ने वाला है उसके बारे में हम संक्षिप्त रूप से चर्चा करते हैं। वीडियो पे नए हो तो वीडियो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे ताकि अन्य वीडियो की सूचना मिलती रहेगी। एक बार स्पर्श करेंगे, आई बटन दिखेगा, उसको क्लिक करेंगे तो बहुत सारी वीडियो की प्लेलिस्ट मिलेगी, वहां जाकर के मनपसंद वीडियो देख सकते हैं। तो आइए देखते हैं। मिथुन राशि या मिथुन लग्न यदि आपका है तो यहाँ से शुक्र जो पंचम गोचर कर रहे थे वो आ गए छठे में और यहाँ पे इनका गोचर अशुभ माना जाता है। तो इस समय आपको सावधान रहना है और ये तीन जनवरी तक यहीं पे रहने वाले हैं। सूर्य के सन्निकट जाने वाले हैं, पीड़ा तो होगी, राहु केतु का अक्ष भी है तो विशेष पीड़ा रहने वाली है। यहाँ पे बुध आपके जो राशि के स्वामी हैं वो भी अस्त हैं, इसलिए आपको इस विशेष सावधान भी रहना है क्योंकि दूसरे आप जो सर्वाधिक कारक ग्रह शुक्र हैं वो भी अब जो है गोचर में अशुभ हो गए। तो पुरुष जातक हैं तो आपको विशेष तौर पे विपत्ति और कष्ट मिलने की संभावना यहाँ पे बनी रहेगी। उपाय क्या करेंगे, यदि शुक्र और बुध आपकी कुंडली में अच्छी पोजीशन में हो तो उनके रत्न धारण करेंगे, अन्यथा आपको माता लक्ष्मी की उपासना करनी होगी, माता दुर्गा का उपासना करना होगा, सप्तश्लोकी स्तोत्र का पाठ करेंगे, उससे लाभ प्राप्त होगा। और और आगे चलते हैं। यहाँ पे शुक्र वृषभ राशि के लिए सप्तम स्थान में शुक्र का जो गोचर होगा और ये इन दिनों में इनके लिए भी स्थिति हो, ये होगी कि इनको जो है पत्नी से विशेष पीड़ा प्राप्त होगी। तो पत्नी से भी पीड़ा प्राप्त होगी, अविवाहित हैं और यदि करेक्टर में थोड़ा भी लोच आएगा तो आपको विशेष कष्ट यहाँ पर मिलने की संभावना रहेगी। मान सम्मान जनित कष्ट भी आपको झेलना पड़ जाएगा क्योंकि लग्न में ही राहु हैं और सप्तम स्थान में केतु हैं। यहाँ पर आपके सारे ग्रहों का जो गोचर है वो अशुभ है। तो वृषभ राशि वालों आपको अपनी पत्नी या अथवा अपने दाम्पत्य से विशेष सावधान रहना है और अपने भी मानसिक पीड़ा को भी विशेष तौर पे ध्यान रखना है। आपको माता दुर्गा की विशेष आराधना करते रहनी है और यदि आपकी पत्रिका में शुक्र अच्छे पोजीशन में है तो विशेषज्ञ से सलाह लेकर के शुक्र के रत्नों को धारण कर सकते हैं। उसके लिए हमारा भी नंबर है, मुझसे कंसल्ट करना चाहते हैं तो ये है। तो ये आपका गोचर पत्नी से या स्त्रियों से विशेष पीड़ा मिलने की संभावना रहेगी। और यात्रा आदि करते हैं तो वहाँ से भी आपको कष्ट प्राप्ति होने की संभावना है और ये भी यात्रा आदि करते हैं तो भी कष्ट प्राप्ति की संभावना है। दूसरा जो है ये विद्या बुद्धि विवेक आदि के लिए अच्छा नहीं है। यहाँ पे अब आएंगे हम देखेंगे कुंभ राशि के लिए दसम में गोचर बनेगा। तो दसम स्थान के शुक्र का गोचर का जो फल बताया गया है वो अशुभ बताया गया है और वो भी बताया गया है कलह। तो कलह कौन करता है घर में, पुरुष जातक है तो उसके लिए कलह तो स्त्री के ही कारण होता है और स्त्री नहीं है तो महिलाएं तो होंगी, तो उन महिलाओं के कारण घर में जो कलह होगा वो शुक्र यहाँ देंगे। कालपुरुष की पत्रिका में आप देखेंगे शुक्र यहाँ पे दिग्बली होते हैं, यहाँ पे दिग्बल इनको शून्य प्राप्त होता है और यहाँ पर ये शत्रु राशि में हो जाते हैं। कालपुरुष में वहाँ पाप प्रभाव भी है, मकर राशि होती है, इस कारण भी शुक्र यहाँ पे अशुभ फल उत्पन्न करते हैं। तो यहाँ इनको कलह से विशेष सावधानी रखनी है। और भी क्या क्या सावधानी रखनी है, बुध अस्त है और इनके पंचमेश होकर के बुध हैं, तो यहाँ इनके पे साढ़े साती भी है और साढ़े इन पे तो ढैया है और इन पे क्या है, साढ़े साती है। तो इनको मानसिक स्थिति अपनी विशेष बचा कर के चलनी है और इनके लिए बुध का गोचर शुभ है पर वो भी अस्त है। तो सारे शुभ ग्रह जो इनके हैं वो अच्छी स्थिति में नहीं है। तो ये लोग भी यदि इन अपनी कुंडली विश्लेषण करा करके और वहाँ पर शुक्र की, बुध की और शनि की स्थिति अच्छी है तो इनके रत्नों को धारण करेंगे। और यदि नहीं कराना चाहते हैं तो उसके लिए ग्रहों के जो बीज मंत्र है ना, वो कोई भी जप कर सकता है, उसे विशेष लाभ प्राप्त होगा। तीन दिनों में आप माता दुर्गा की आराधना करते रहेंगे तो कलह जनित पीड़ा जो है वो समाप्त हो जाएगी। और रुद्राभिषेक कराएंगे तो किससे कराएंगे, तो वो शर्करा से कराएं अथवा वो गन्ने के रस से कराएं तो विशेष लाभ प्राप्त होगा। और शिव जी को गुड़ अर्पित करें और शिव जी को सफ़ेद पुष्प अर्पित करें, प्रणाम करें, उससे विशेष लाभ प्राप्त होगा। और शेष राशि फल वाली अगली वीडियो में विस्तार से चर्चा करते हैं।